आर्मी में भी हमको नौकरी एक बार सेलेक्शन हुआ था, हम उसमें प्रायः छोड़ के ही चले आए हैं। और उसके बाद बिहार सरकार में भी हमको जॉब लगी थी, लेकिन हम उसमें भी छोड़ दिए, हम नहीं किए। लेकिन दो सौ चार सौ रुपया खर्च करके महीना में, और यदि चार सौ उनचास नंबर ला रही है, चार सौ प्लस में स्टूडेंट आ रहा है, तो मेरे लिए बहुत सौभाग्य की बात है। सत्ताईस स्टूडेंट था तो सत्ताईस का सत्ताईस भी मेरे यहाँ पास किया, चाहे उसमें भी आठ बच्चे ऐसे थे जो 400 प्लस नंबर आए थे। इस बार भी मेरे पास बारह बाईस बच्चे थे, बाईस में सत्रह बच्चा फर्स्ट डिवीज़न किया है, उसमें पाँच बच्चा है जो चार प्लस नंबर लाए हैं, बाकी चार सौ के अंदर हैं। पारिवारिक ऐसा ग्राउंड नहीं था जो कि वो बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे थे, लेकिन फिर भी मैंने ये सोच लिया कि हमको यहाँ स्कूल चलाना है। ये नहीं है कि इनको दे दिया गया है या किसी कारण बस इनको नंबर, ये इनका अपना क्वालिटी है और क्वालिटी के हिसाब से ही जो एग्जामिनर एग्ज़ाम लिए और जो कॉपी इनका चेक किए हों वो उनको रिजल्ट दिए।
अभी हम benipatti के Arer पहुंचे हैं, जहां के बच्चे मैट्रिक परीक्षा में सफलता के झंडे गाड़े हैं। उनसे हम जानेंगे कि आगे वो पढ़ करके किस लाइन में जाना चाहेंगे और इस स्कूल की उपलब्धि क्या है, उस पर भी हम बात करेंगे स्कूल के शिक्षक और डायरेक्टर से। क्या नाम है?
नाम कमलेश सहनी।
कितना अंक आया था और इसके अंक आने के पीछे किन किन लोगों का मेहनत था?
चार सौ चार अंक आया था। इस अंक लाने के पीछे माता पिता और सर जी का बहुत सहयोग रहा।
आगे पढ़ करके क्या बनना चाहोगे?
जी सर जी, आर्मी की तैयारी कर।
क्या नाम है?
चंद्र प्रकाश कुमार।
कितना अंक आया था और इस अंक आने के लिए किन किन लोगों का मेहनत है, किसे श्रेय देना चाहोगे?
चार सौ पच्चीस अंक आया था। इस, इस अंक आने में माता पिता और सर जी का पूर्ण विश्वास।
आगे पढ़ करके क्या करना चाहोगे?
मुझे डिफेंस लाइन में जाना है।
कितना अंक आया था?
चार सौ उनचालीस।
चार सौ उनचालीस अंक आया था। इसके लिए किन किन लोगों ने आपके पीछे से मेहनत की? चूँकि आपने तो मेहनत की होगी तभी चार सौ उनचालीस आया होगा, और किन किन लोगों को क्रेडिट देना चाहिए?
मेरे दादा दादी साथ ही मेरे परिवार के सभी सदस्य एवं मेरे शिक्षकगण।
आगे पढ़ करके क्या बनना चाहिए?
इंजीनियर।
स्कूल के डायरेक्टर से बात करना चाहेंगे, राजेश जी से। राजेश सर, आप सुदूर ग्रामीण इलाकों में हैं, Arer में आप पढ़ाते हैं, यहाँ पर व्यवस्था है, देखिए हमने फूस का घर है, किस तरह से मोटिवेशन हुआ कि आप स्कूल के लाइन में जाए, बच्चों को पढ़ाएं, इसका क्या था?
इसका मूल उद्देश्य यही था कि यहाँ पर जो मेरे ग्रामीण में कुछ बैकवर्ड स्तर के जो लोग हैं, चाहे सहनी हो, बनिया जात से आते हों या राम जात से आता है, और अगल बगल भी पड़ोसी है, जैसे सिनवारा है, मकदमपुर है और पौना का भी कुछ स्टूडेंट मेरे पास पढ़ते हैं और दूर दराज से भी पढ़ते हैं। उसमें मैंने देखा कि गरीब का बच्चा नहीं पढ़ रहा है। इसी कारण से हमने हम कोशिश भी किए, क्योंकि हम जा आर्मी में भी हमको नौकरी एक बार सेलेक्शन हुआ था, हम उसमें प्रायः छोड़ के ही चले आए हैं। और उसके बाद बिहार सरकार में भी हमको जॉब लगी थी, लेकिन हम उसमें भी छोड़ दिए, हम नहीं किए, लास्ट में नहीं ही हुआ तो हम चले आए। लेकिन परिणाम ये हुआ कि यहाँ पर हम जो आ, सोच क्या है, ये पर हम भी खरा उतरे हैं। यहाँ का आ, समाज भी है जो मेरे साथ बराबर का हकदार है मुझे सपोर्ट करने में, क्योंकि हम मेरे पारिवारिक ऐसा ग्राउंड नहीं था जो कि वो बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे थे, लेकिन फिर भी मैंने ये सोच लिया कि हमको यहाँ स्कूल चलाना है और कहीं जा कर के, क्योंकि हम छत्तीसगढ़ गए थे तो एक स्कूल की बहुत अच्छा चर्चा सुने, हम वहीं से छोड़ कर के छत्तीसगढ़ में भी मैंने कुछ दिन काम किया है। उसके बाद मैंने अपने गांव में आए जहाँ पर मैं रहता हूँ। मेरा गांव ऐसे उत्तर बेलौजा है, लेकिन डॉक्यूमेंट के हिसाब से हो जाता है और प्रायः रहन सहन सारा कुछ पूरा कल्चर मेरा Arer ही है। तो यहाँ पर हम अपना ज़मीन था, यहाँ पर हम स्कूल डाले। बहुत कठिनाई के सामना करना पड़ा, इसलिए करना पड़ा कि मान के चलिए यहाँ पर बच्चे हैं जिसको कॉपी भी नहीं है, किताब भी नहीं है, ड्रेस नहीं है, और फीस भी मैं मिनिमम लेता हूँ दो सौ रुपया ढाई सौ रुपया लेकर के इन बच्चे को लमसम बारह घंटा काउन पौन में मैं पढ़ा देता हूँ। और ये आज इस जगह पे आने का श्रेय शिक्षक सब जो हैं उनका भी है। और मैं निरंतर इन सबको बोलता हूँ कि जितना अच्छा कीजिएगा उतना भविष्य अच्छा होगा। और इसका परिणाम है कि यह बच्चा गांव में रह कर के यदि दो सौ चार सौ रुपया खर्च करके महीना में और यदि चार सौ उनचास नंबर ला रही है, चार सौ प्लस में स्टूडेंट आ रहा है, तो मेरे लिए बहुत सौभाग्य की बात है। और मैं आपसे भी विनती करूँगा किसी तरह से मेरा मेरे में यदि खामियां कुछ दिखे तो आप लोग भी गाइड कीजिए।
अगर परीक्षा परिणामों की बात की जाए तो पिछले वर्ष की तुलना में इस वर्ष सफलता के क्या रेशियो थे, कितने प्रतिशत ज़्यादा अंक आए बच्चों को?
हंड्रेड का हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मेरे पास है, क्योंकि पिछले वर्ष भी मेरा जितना स्टूडेंट थे लमसम सत्ताईस स्टूडेंट था, तो सत्ताईस का सत्ताईस भी मेरे यहाँ पास किया। चाहे उसमें भी आठ बच्चे ऐसे थे जो 400 प्लस नंबर आए थे। इस बार भी मेरे पास बारह बाईस बच्चे थे, बाईस में सत्रह बच्चा फर्स्ट डिवीज़न किया है, उसमें पाँच बच्चा है जो चार प्लस नंबर लाए हैं, बाकी चार सौ के अंदर हैं। और सेकेंड डिवीज़न भी है, एक आठ थर्ड डिवीज़न भी है। तो बेहतर रिजल्ट है क्योंकि हंड्रेड परसेंट रिजल्ट दे दिए।
आपके यहाँ हम देख रहे हैं Arer में स्कूल भी है और कोचिंग भी है, फोकस क्या होता है?
हाँ, मैं स्कूल पर भी फोकस करता हूँ और कोचिंग पर भी फोकस करता हूँ, क्योंकि ये बच्चे बेसिक जो है, मेरे पास जो बेसिक बच्चे को पढ़ा रहे हैं, बेसिक सरकारी, ये नहीं कह रहा हूँ कि सरकारी स्कूल जैसा कि ऐसा कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, वो नहीं है, उनकी मर्जी, सरकार गवर्नमेंट कैसे चलाती है उनकी व्यवस्था है। हमने इस बच्चे को बेसिक में इसलिए इनको स्कूल पर भी फोकस करता हूँ क्योंकि ये बच्चे को गार्जियन जो है सो बेसिक नहीं कर पाते, क्योंकि इनका प्रायः बच्चे जो भी है, मान के चलिए इसमें जितने बच्चे हैं उनका बच्चा मैट्रिक पास कर गया हो, ग्रेजुएशन कर भी गया हो, तो उनको पढ़ाने का एबिलिटी नहीं है, क्योंकि बच्चे को प्रॉपर नहीं कर पाते। इसलिए हम चाहते हैं कि कम से कम फाइव क्लास तक उसका बेस बन जाए, चाहे अंग्रेजी का हो चाहे हिंदी हो, संस्कृत जो मेरा मातृभाषा मैथिली हो। ये बेसिक के लिए मैंने इनको कर देते हैं कि यह कम से कम फाइव क्लास तक पढ़ ले और उसके बाद वह सरकारी स्कूल चले जाए, क्योंकि उस सरकार का भी सुविधा कुछ मिल जाएगा, क्योंकि इनके पास फीस देने के पैसा नहीं है। तो इस स्थिति में हमने इनसे बहुत मिनिमम फीस लेकर के, बच्चे भी आपको बोल सकते हैं, अभिभावक भी बोल सकते हैं, मिनिमम फीस लेकर के इनको जो कि मान के चलिए स्कूल का ही स्थिति आपको बता सकता है कि मेरा आर्थिक क्या हो सकता है, स्कूल का आर्थिक क्या स्थिति है, लेकिन मैं इसमें रिजल्ट बेहतर करने के लिए स्कूल चलाता हूँ, उसमें भी लमसम दो सौ रुपया बच्चा ढाई सौ रुपये लेकर के महीना का इनको पढ़ाता हूँ, इनका बेस मजबूत कर देता हूँ, चाहे इंग्लिश संबंधित बात हो, जो कहीं बच्चा जा करके, जब मेरा बच्चा है अभी चार सौ उनचास नंबर लाया है, ये नहीं है कि इनको दे दिया गया है या किसी कारण बस इनको नंबर, ये इनका अपना क्वालिटी है और क्वालिटी के हिसाब से ही जो एग्जामिनर एग्ज़ाम लिए और जो कॉपी इनका चेक किए हों वो उनको रिजल्ट दिए, इनके उनका भी मैं धन्यवाद देता हूँ, क्योंकि ये तो नहीं जानते थे कि ये निर्मला का बच्चा है, एक सुदूर गांव में हो जहाँ पर अभी रास्ता का भी समस्या है, इतनी व्यवस्था गवर्नमेंट के हो जाने के बावजूद भी ये लोग पानी में हेल करके आता है किसी तरह से, इधर रास्ता भी बहुत डैमेज है। तो इसी हिसाब से उनको शिक्षा देता हूँ, कोचिंग पर भी फोकस करता हूँ, इसमें भी ट्यूशन भी देता हूँ।
तो ये थे निर्मला रेजिडेंस सेकेंडरी स्कूल के डायरेक्टर राजेश जी, जिनका कहना है कि कम फीस होने के बावजूद वो सुदूर ग्रामीण इलाकों के बच्चों को सिर्फ पढ़ाई के लिए ही जोड़ के रखते हैं ताकि उनका भविष्य उज्जवल हो। कन्हैया मिश्र, benipatti, BNN.